अरे बच्ची, तुम्हारा नाम क्या है? कहाँ जा रही हो? अकेली हो क्या? तुम्हारी मम्मी कहाँ गई है?
पहली बात सुन लो दादी, बच्चे नहीं है हम, बच्चे तो बिल्कुल नहीं है, और दूसरी बात अकेली तो बिल्कुल नहीं, तुमको सब बस में लोग नहीं दिखाई दे रहे, बच्चे मत कहना मुझे, समझ में आई बात?
Hello everyone, welcome back to aroundsatya. क्या हाल चाल, सब बढ़िया? चलिए तो आज मैं आ गया हूं एक बार फिर से आप सभी के लिए लेके एक स्टोरी जिसका नाम है Madam Rides The Bus, जिसको लिखा है vallikkannan ने। आज हम इस स्टोरी की समरी के बारे में जानेंगे, पूरी कहानी, पूरा चैप्टर आपको मैं शॉर्ट में बता दूंगा। तो चलिए कहानी की शुरुआत करते हैं। वल्लियम्मी एक लड़की थी जिसको शॉर्ट में valli कहा जाता था। वो मात्र आठ साल की बच्ची थी। उसकी उम्र के, उसके गांव में, उसके आसपास कोई भी बच्चा नहीं था जो उसके साथ खेले। तो उसने एक बड़ा आसान सा तरीका निकाल रखा था। वो अपने घर के दरवाजे के सामने खड़ी हो जाती और उसके घर के सामने वाले दरवाजे के आसपास जो कुछ भी होता रहता था उसे वो देखती रहती थी। उसे एक चीज बहुत आकर्षित करती थी और वो थी बस। वो देखती थी कि वो बस एक घंटे में दो बार उस गली से आती थी और जाती थी। तो वल्लियम्मी को ये बात बहुत अच्छी लगती थी और लोगों को बस पे वो चढ़ते देखती, उन्हें फिर उतरते देखती, तो उसका भी मन करता कि काश मैं भी बस में यात्रा कर पाती। जब उसका कोई दोस्त बस की यात्रा करके वापस आता और उसे बताता कि मैं बस की यात्रा करके आया हूं, तो valli को उससे ईर्ष्या हो जाती, valli को उससे जलन हो जाती। valli इस तरह से अपनी इच्छा को और ज्यादा दिनों तक नहीं दबा सकी और उसने कई दिनों और कई महीनों के मेहनत के बाद ये जांच पड़ताल कर लिया, लोगों से पूछ के, पड़ोसियों से पूछ के कि ये जो बस है ये कहाँ जाती है। तो उसे ये पता चला कि ये बस यहाँ से सबसे नज़दीकी कस्बे को जाती है जिसकी दूरी मात्र छह मील है। और उसने ये भी पता लगाया कि वहां तक जाने में बस को पैंतालीस मिनट लगता है। और तो और उसने ये भी पता लगा लिया एक तरफ के बस का किराया मात्र तीस पैसे है। जब valli को यह पता चला कि दोनों तरफ का किराया साठ पैसे होंगे तो valli के लिए यह कीमत बहुत ज़्यादा थी, क्योंकि valli एक बच्ची थी और इतने ज़्यादा पैसे इकट्ठा नहीं कर सकती थी। लेकिन फिर भी उसने योजना बनाई और पैसे इकट्ठा कर लिए। उसने ये भी योजना बनाई कि किस समय मुझे जाना है और किस समय मुझे वापस आना है बिना किसी परेशानी के। आखिरकार बसंत ऋतु में एक दिन valli ने बस को रोका। बस रुकी और कंडक्टर ने valli से पूछा, बेटा तुम्हारे साथ और कौन-कौन है? तो valli ने कहा, मेरे साथ और कोई नहीं, मैं ही सवारी हूं, मैं ही बस पे यात्रा करना चाहती हूं। तो कंडक्टर ने कहा, ठीक है आओ चढ़ो। और कंडक्टर ने valli को चढ़ाने के लिए अपना हाथ दिया, लेकिन valli ने कहा, मुझे तुम्हारे हाथ की कोई जरूरत नहीं, मैं खुद चढ़ सकती हूं। तो कंडक्टर ने कहा, अरे मैडम आप नाराज क्यों होती हैं, आइए चढ़िए। और वो बस पे चढ़ गई और एक तरफ जाके वो सीट पर बैठ गई। यह दिन का बहुत ही खाली समय था और बस में मात्र छह या सात लोग ही बैठे थे।
valli सीट पर बैठती है और वो सोचती है कि कैसे मुझे बस की यात्रा करने के लिए एक विस्तृत योजना बनानी पड़ी थी। उसे याद है कि कैसे उसने पिपरमिंट के लिए जो पैसे मिले थे, गुब्बारे के लिए और खिलौनों के लिए पैसे मिले थे, उन सबको उसने इकट्ठा किया। उसने पिपरमिंट नहीं खाई, उसने गुब्बारे नहीं खरीदे। और तो और जब उसके गांव में एक बार मेला लगा था तो एक झूला था, उस झूले पर उसने चक्कर भी नहीं खाया था। उसने सारे पैसे इकट्ठे किए और उसे याद है कि उसकी जो माँ थी वो दोपहर में सोती थी और इस वक्त को वो गांव में घूमने के लिए, जानकारी इकट्ठा करने के लिए यूज करती थी। अब वो यही समय बस यात्रा करने के लिए यूज करेगी। valli जब सीट पर बैठी थी तो वो बाहर देखना चाहती थी, लेकिन बाहर देख नहीं पा रही थी क्योंकि जो बस का शीशा था उसके सामने एक पर्दा लगा हुआ था। तो valli ने उस पर्दे को हटाया, लेकिन फिर भी वो नहीं देख पा रही थी क्योंकि वो बहुत छोटी थी, इसलिए वो सीट पर चढ़ गई और सीट पे चढ़ करके बस के बाहर का नज़ारा उसने देखना शुरू किया। बस के उस तरफ जब खिड़की से उसने देखा तो क्या देखा, ताड़ के पेड़, घास के मैदान, गहरी खाई और दूर दूर तक हरे भरे खेत और मैदान फैले हुए हैं। इन सबको देख करके valli बहुत खुश हुई। जब valli सीट पर खड़ी होकर के बस के बाहर का नज़ारा देख रही थी तो उस बस में एक वृद्ध व्यक्ति बैठे थे। उन्होंने valli से कहा,
अरे बच्ची, सीट पे खड़ी होके बाहर क्यों देख रही हो? गिर जाओगी, तुमको चोट लग जाएगी।
जैसे ही valli ने यह बात सुनी उस वृद्ध व्यक्ति की, तो उसे बहुत गुस्सा आया और उसने कहा, मैं बच्ची नहीं हूं, मैं बड़ी हो गई हूं, बच्ची मत कहना मुझे दोबारा। और वो वृद्ध व्यक्ति चुप हो जाते हैं। कंडक्टर valli को समझाता है कि देखो बच्चे, तुम अगर सीट पे खड़ी रहोगी और बस अगर मुड़ाव लेगी तो तुम गिर सकती हो। लेकिन valli ने कंडक्टर की भी बात नहीं सुनी। जब बस अगले बस स्टैंड पे रुकी तो वहां पे कुछ लोग बस में चढ़ाए। तो valli ने जब देखा कि लोग चढ़ रहे हैं तो वो अपनी सीट पर बैठ गई, इस डर से कि कहीं कोई उसकी सीट पर न बैठ जाए। उसकी बगल वाली सीट पर आकर एक वृद्ध महिला बैठ गई जो बहुत ही बदसूरत लग रही थी। उसके जो कान थे बहुत बड़े-बड़े थे और उसके कान में भद्दे सी बालियां लटक रही थीं और उसके कान में उसके लटकने के जैसे छेद हो गया था। और वो महिला पान चबा रही थी, जिसको देखकर ऐसा लगता था जैसे कि अभी उसके मुंह से पान का सारा रस बाहर निकल आएगा। उसने valli को देखा और देख के कहा,
बच्ची अकेली हो क्या? कहाँ जा रही हो? क्या हालचाल? तुम्हारी मम्मी कहाँ?
तो valli को इस बात को सुन के बहुत गुस्सा आता है और उसे कहती है कि आप मेरी फिक्र मत करिए और हाँ मैं बच्ची नहीं हूं। और valli ने अपना चेहरा बस से दूसरी तरफ मोड़ लिया, अर्थात valli बस के दूसरी तरफ देखने लगी। अब बस एक उजाड़ क्षेत्र से होकर गुजर रही थी और फिर धीरे-धीरे वो और आगे बढ़ती चली गई।
एक बार फिर से बस अब एक मेन रोड पे आ गई थी और valli इस सारे नज़ारे को देख रही थी। वो क्या देखती, ऐसा लगता जैसे कि सामने वाली जो गाड़ी है अभी आके उसकी गाड़ी से लड़ जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं होता था। और वो valli क्या देखती कि पेड़ दौड़ रहे हैं और दौड़ते हुए उसकी तरफ आ रहे हैं, लेकिन जैसे ही वहां पे आते तो पेड़ वहां पे रुक जाते, फिर एकदम से पीछे चले जाते। ये सब देख करके valli को बहुत अच्छा लग रहा था। तभी अचानक valli ने देखा कि बस के सामने एक गाय है जो बहुत तेजी से भाग रही है इधर उधर। ज्यों ही बस का ड्राइवर हॉर्न बजाता तो वो गाय और जोर से भागती और valli को बहुत मजा आता, इसको देख के उसे बहुत मजा आ रहा था। इसी तरीके से देर तक हॉर्न बजाते बजाते आखिरकार वो जो गाय थी सड़क के किनारे हो गई और बस वाला आगे बढ़ गया। थोड़ी दूर और आगे जाने पर उन्हें एक रेलवे क्रॉसिंग मिला जहां पे बस को रुकना पड़ा और जो ट्रेन थी वो वहां पे बहुत जोर से शोर मचाती हुई और बस को हिलाती हुई वहां से चली गई। बस रेलवे क्रॉसिंग पार करके थोड़ी देर बाद कस्बे में पहुंच गई। कस्बे का नज़ारा बहुत ही सुंदर था। सुंदर रंग बिरंगी दुकानें, रंग बिरंगे कपड़े, बहुत सारे लोग, ये सब नज़ारा देखकर valli बहुत खुश हुई और बस जाकर के बस स्टैंड पर रुक गई। सभी लोग उस बस से नीचे उतर गए सिवाय valli के। कंडक्टर ने पूछा कि क्या वो नीचे उतर के नहीं जाना चाहती, तो valli ने कहा नहीं, वो बस यहीं तक आना चाहती थी। और जो कंडक्टर था बहुत ही भला आदमी था, उसने कहा ये बच्ची है, इसलिए उसने कहा बाहर क्यों नहीं घुमाती हो? तो उसने कहा नहीं जाऊंगी, मुझे बस यहीं तक आना था। तो उस कंडक्टर ने कहा ठीक है, नहीं जाओगी तो मैं जा रहा हूं और मैं तुम्हारे लिए कोल्ड ड्रिंक लेके आना चाहता हूं। valli ने मना कर दिया। बस जब फिर से लोगों से भर गई तो वापस वो फिर से valli के गांव की तरफ चल पड़ी। valli जब फिर से चलना शुरू कर दी बस के साथ तो उसने फिर से वही सारे दृश्य देखे, लेकिन इस बार भी valli उबी नहीं और उन सभी दृश्यों का उसने उसी उत्साह के साथ स्वागत किया। जब valli और थोड़ा आगे बढ़ी बस में बैठ करके तो उसने क्या देखा कि सड़क के किनारे एक गाय मरी पड़ी थी। यह वही गाय थी जब वो वापस आ रहे थे तब वो बस के आगे दौड़ रही थी। valli ने जब वो नज़ारा देखा तो वो बहुत दुखी हो गई और वो बहुत घबराई सी रहने लगी और वो चुपचाप बैठी रही जब तक कि बस उसके गांव तक नहीं पहुंच गई। valli ने जो गाय के मृत शरीर को देखा था उससे बहुत ज़्यादा दुखी हो गई थी और जल्दी ही बस valli के गांव पहुंच गई। valli ने कंडक्टर से कहा कि वह फिर से यात्रा करने के लिए बस पर आएगी, तो कंडक्टर ने भी उसे याद दिलाया अपना किराया लाना मत भूलना। और valli बस से उतर करके अपने घर चली गई। उसने दरवाज़ा खोला तो उसने क्या देखा कि दक्षिणी गली में रहने वाली चाची से उसकी माताजी बातें कर रही हैं। वो उस विषय पे बात कर रही थी जिस विषय के बारे में वो नहीं जानती थी कि उनके बिना जाने इस दुनिया में बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं। तो valli ने कहा बिल्कुल सही कह रही हो चाची, हमारे न जाने हुए भी इस दुनिया में बहुत सारी चीज़ें हो रही जिसको हम नहीं जानते।
तो उस दक्षिण गली में रहने वाली चाची ने कहा, valli तुम तो बिल्कुल वयस्क लोगों के तरीके से बात कर रही हो। valli मुस्कुराई और उसने अपने मन में सोचा, बिल्कुल सही। उसने सोचा ये कि उसकी माँ और चाची ये कभी नहीं जान पाएंगे कि valli अभी-अभी बस यात्रा करके आई है, वो भी अकेली। और इस तरीके से ये कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है। आपको कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thanks for watching.